सो फ्रेंड्स, अगर आपको भी फ्रेजल वर्ब का यूज करने में दिक्कत होती है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपको एक अंदाजा हो जाएगा कि कैसे हम इंग्लिश सेंटेंस में फ्रेजल वर्ब का यूज करते हैं। क्योंकि आज की इस वीडियो में हमारा ज्यादातर फोकस होने वाला है फ्रेजल वर्ब पर, लेकिन मैं आपको दोनों ही सेंटेंस दिखाऊंगा कि कैसे हम किसी भी सेंटेंस को फ्रेजल वर्ब के साथ भी बना सकते हैं और बिना फ्रेजल वर्ब के भी बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पर इससे कह रहा है कि हमें आज ही सारे दस्तावेज जमा करने हैं, यानी इनके पास कोई कागज है, कोई दस्तावेज है जो इन्हें किसी को सौंपने हैं, यानी जमा करने हैं, है ना। तो पहले हम इसे बनाते हैं बिना फ्रेजल वर्ब के, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन कौन सी फ्रेजल वर्ब का यूज कर सकते हो अगर आप इसको फ्रेजल वर्ब के साथ बनाना चाहते हो। तो बिना फ्रेजल वर्ब के हम बोलेंगे we have to submit all the documents today. We have to submit all the documents today, यानी हमें आज सारे दस्तावेज जमा करने हैं। We have to submit all the documents today. अब हम फ्रेजल वर्ब का यूज करेंगे यहाँ पे जमा करने के लिए, यानी किसी को सौंपने के लिए hand in. Hand in submit की जगह हम कौन का यूज कर रहे हैं? हैंड इन फ्रेजल वर्ब का। We have to hand in all the documents today. We have to hand in all the documents today. या आप हैंड ओवर का यूज करोगे, we have to hand over all the papers by today. या तो आप डॉक्यूमेंट्स बोल दो या पेपर बोल दो। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि we have to hand over all the papers by today. By today भी हम बोल सकते हैं कि आज हमें आज आज के अंदर ही हमें सारे दस्तावेज सौंपने हैं। We have to hand over all the all the papers today. तो सबसे पहले तो हमने सबमिट देखा, फिर उसकी जगह हैंड इन और हैंड ओवर फ्रेजल वर्ब का यूज कर सकते हैं। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि हमें दस्तावेजों को जमा करने से पहले इनका अध्ययन करना होगा। अध्ययन यानी इन्हें देखना होगा इनमें कोई कमी तो नहीं है, मतलब इनकी जांच करनी है, एक प्रकार से इसको चेक करना होगा अच्छे से। तो इसके लिए हम यूज करेंगे गो ओवर का। We have to go over these documents before submitting them. Go over का मतलब है कि इन्हें पढ़ना होगा, दोबारा से अध्ययन करना होगा, समझना होगा, यानी एक दफे तो हमने देख लिया, दोबारा से। We have to go over these documents before submitting them, यानी इन्हें सबमिट करने से पहले हमें इनका अध्ययन करना होगा, अच्छे से समझना होगा। अब आगे आते हैं। यहाँ पर ये लड़की इससे कह रही है कि कॉल के दौरान मेरे फोन की बैटरी खत्म हो गई, है ना। ये इससे कॉल पर बात कर रही थी, अचानक से फोन की बैटरी खत्म हुई और कॉल कट गई। तो ये लड़का इससे नाराज है, तो बता रही है कि my phone battery ran out during the call. तो कौन सी फ्रेजल वर्ब का यूज हुआ है? रन आउट, क्योंकि पास्ट में बात चल रही है तो रन की रैन हो जाएगा। My phone battery ran out during the call, यानी कॉल के दौरान मेरे फोन की बैटरी खत्म हो गई थी। My phone battery ran out during the call. आगे कह रही है कि मेरा फोन खराब हो गया है। अब ये सेंटेंस का हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं, जब भी कह रहे हैं कि मेरा फोन खराब हो रहा है या खराब हो गया है, तो इसे हम चार तरीके से बोल सकते हैं। दो तरीके तो मैं आपको फ्रेजल वर्ब के बताऊंगा और दो तरीके बिना फ्रेजल वर्ब के। सबसे पहले आप कहोगे my phone has broken down, ये एक फ्रेजल वर्ब है ब्रेक डाउन, यहाँ पर ब्रोकन ब्रेक की थर्ड फॉर्म है, तो my phone has broken down, my phone has broken down यानी मेरा फोन खराब हो गया है। या आप कहोगे my phone is acting up, इसका बहुत ज्यादा यूज होता है। My phone is acting up यानी मेरा फोन तो एक्ट कर रहा है, नखरे, इस तरीके से हम बोलते हैं ना, मैं तो नखरे कर रहा है, एक्ट अप।
Act up कुछ इस तरीके से ये कि चीज खराब हो रही है, एक्ट कर रही है। My phone is acting up, यानी मेरा फोन खराब हो गया है। दूसरा तरीका है कहने का। पहला तरीका है my phone has broken down, second my phone is acting up. अब बिना फ्रेजल वर्ब के अगर हमें बोलना हो तो हम बोलेंगे my phone has stopped working. My phone has stopped working. Simple English है, नॉर्मल इंग्लिश है, बहुत ज्यादा यूज होता है इसका। My phone has stopped working. या आप इस तरीके से भी कह सकते हो कि there is something wrong with my phone, there is something wrong with my phone. जब ये ऐसा सिचुएशन हम यूज करते हैं जब हमें नहीं पता क्या हो रहा है फोन में, बस वो चल नहीं रहा, गड़बड़ सी हो रही है कुछ, तो हम इस तरीके से कहते हैं कि there is something wrong with my phone, यानी मेरे फोन में कुछ कमी हो गई है, कुछ गड़बड़ हो रही है। There is something wrong with my phone. मेरे फ़ोन की बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। यहाँ पर मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा इसे बोलने के। कह रही है कि मेरी फ़ोन की बैटरी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। सबसे पहले आप कहोगे the battery on my phone runs out fast. तो फिर से ख़त्म होने के लिए हम रन आउट फ्रेजल वर्ब का यूज़ कर रहे हैं। The battery on my phone runs out fast, यानी मेरे फ़ोन की बैटरी जल्दी ख़त्म हो जाती है। The battery on my phone runs out fast. या आप इस तरीके से बोलोगे बिना फ्रेजल वर्ब के, my phone's battery drains quickly. Drains का मतलब है खत्म होने से, एकदम से सूखना हो जाए किसी चीज का, तो इसके लिए यहाँ पर यहाँ पे इसका यूज हुआ है खत्म होने से। My phone's battery drains quickly, यानी मेरे फोन की बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है। या आप कहोगे my phone's battery dies fast. तो डाई कब यूज करते हैं कि मर जाती है जल्दी, मरने का मतलब है कि जल्दी बंद हो जाता है मोबाइल, खत्म हो जाती है। My phone's battery dies fast, my phone's battery dies fast. आगे भी देखेंगे।
नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब होगी friends blow up. Blow up का मतलब होता है गुस्सा हो जाना, गुस्से में भड़क जाना। जैसे कि यहाँ पर ये कह रहा है कि जब मैंने उससे कहा कि मैं उसकी पार्टी में नहीं आ सकता तो वो गुस्सा हो गई, यानी बहुत ज्यादा गुस्सा हो गई। सो फ्रेंड्स, किसी ने इसे अपनी पार्टी के लिए इनवाइट किया था, लेकिन टाइम के टाइम इसने फोन करके कहा कि मैं तुम्हारी पार्टी में नहीं आ सकता, तो इसकी कोई करीबी दोस्त थी, उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया, वो भड़क गई। तो इसे इंग्लिश में बोलेंगे, यहाँ पर ये कह रहा है कि when I told her I couldn't come to her party she blew up. When I told her I couldn't come to her party she blew up, यानी जब मैंने उससे कहा कि मैं उसकी पार्टी में नहीं आ सकता तो वो गुस्सा हो गई, भड़क गई। When I told her I couldn't come to her party she blew up. वो बस मुझ पर भड़क उठी, यानी गुस्सा हो गई। She just blew up at me, she just blew up at me, यानी वो मुझ पर भड़क पड़ी। She just blew up at me. माफ करना, मैं तुम पर भड़क गई थी। यहाँ पर ही माफी मांग रही है, कह रही है कि I am sorry I blew up at you, I am sorry I blew up at you. माफ करना, मैं तुम पर भड़क गई थी। I am sorry I blew up at you.
मेरे पिता फोन का बिल देखकर भड़क गए थे। तो इसने फोन पर जो बिल आया वो बहुत ज्यादा आया, तो बता रही है कि my dad blew up when he saw the phone bill, यानी जब उन्होंने फोन का बिल देखा मेरे पिता ने तो वो भड़क गए, यानी गुस्सा हो गए। तो ध्यान रखना ब्लो अप का मतलब होता है गुस्सा हो जाना। कह रही है कि my dad blew up when he saw the phone bill, यानी मेरे पिता फोन का बिल देखकर भड़क गए थे। नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब होगी friends call off. Call off का तो सबको पता है, इसका मतलब होता है रद्द कर देना या कैंसिल कर देना। जैसे कि यहाँ पर ही किसी के बारे में इससे बता रही है, कह रही है कि शादी को रद्द करने की बजाय कपल ने भागने का फैसला किया। तो लड़की लड़का यानी एक जोड़ा जिसे हम कपल बोलते हैं, यहाँ पर उनकी शादी कैंसिल होने वाली थी। तो यहाँ पर ये कह रही है कि instead of calling off the wedding, यानी कि शादी को कैंसिल करने की बजाय, instead of calling off the wedding the couple decided to elope. Elope मतलब भागना, यानी कि जो कपल थे उन्होंने डिसाइड किया भागने का। Instead of calling off the wedding the couple decided to elope, शादी को रद्द करने के बजाय कपल ने भागने का फैसला किया। जब मैंने जॉब छोड़ने का फैसला किया तो मेरे माता पिता ने मुझे सपोर्ट किया, यानी मेरा साथ दिया। तो सपोर्ट करना, साथ देना, इसके लिए हम एक फ्रेजल वर्ब का यूज करते हैं बैक समवन अप। तो यहाँ पर ये बता रही है कि my parents backed me up when I decided to quit my job, यानी जब मैंने नौकरी छोड़ने का फैसला किया तो मेरे माँ बाप ने मुझे सपोर्ट किया, यानी मेरा साथ दिया। My parents backed me up when I decided to quit my job. क्या तुम प्लीज सिर्फ एक बार मेरा साथ दोगे? तो इस इंग्लिश में बोलेंगे will you please just for once back me up. Will you please just for once back me up. तो बैकअप का मतलब होता है किसी को साथ देना, सपोर्ट करना। तो इसलिए पूछ रही है कि will you please just for once back me up, क्या तुम प्लीज सिर्फ एक बार मेरा साथ दोगे। नेक्स्ट फ्रेजल वर्ब होगी friends come down with something. Come down with, इसका मतलब होता है कि कोई छोटी मोटी बीमारी होना, यानी कोई बीमारी सी होना। सो, जैसे कि यहाँ पर ये कह रहा है कि मुझे अच्छा सा महसूस नहीं हो रहा, मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे कुछ हो रहा है। यहाँ पर ये कह रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे कुछ हो रहा है। यहाँ पर कुछ होने का मतलब कोई बीमारी हो रही है। तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे I am not feeling so well, यानी मुझे अच्छा सा महसूस नहीं हो रहा, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा। I am not feeling so well, I think, मुझे लगता है I am coming down with something, मुझे कुछ हो रहा है। I think I am coming down with something, मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे कुछ हो रहा है। तो ध्यान रखना है यहाँ पर कुछ होने का मतलब है बीमारी हो रही है। तो कोई छोटी मोटी बीमारी के लिए हम यूज करते हैं कम डाउन विद का। तो इसका एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पर ये कह रहा है कि लगता है मुझे नजला हो रहा है। इस इंग्लिश में बोलेंगे I think I am coming down with a cold. I think I am coming down with a cold, यानी मुझे लग रहा है मुझे नजला हो रहा है। I think I am coming down with a cold, मुझे लगता है मुझे नजला हो रहा है।